आप सभी को नमस्कार आज हम लेकर आएं आज जानेंगे समय दूरी की सवाल को आसानी से सॉल्व करने की ट्रेक लेकर आएं जैनें आसानी से सॉल्व कर सकते हैं सवाल करें आज समय दूरी के ट्रेक लछेंघ सब्सक्राइस करें तो deixa कि तो फर्मूला होता है बोरी है समय नेक्स्ट है चाल क्या होती है चाल का फर्मूला होता है जो दूरी होती है जिसको तैय करने में लगा गया इसको तैय करने में लगा गया जो टाइम होता है होता है उसे पूझ्धे है नेग्स करें हूं की समय क्या होता है जो डिस्टेंस होती है दूरी होती है उश्को पूर्माली एकजनाइब क्या सॉल्भ करते हैं चले किया एक फस्ट एकजनेंपर वाओ की चल बात तक क्लोमीटर प्रतिहावाज शाइए तो इसकी चाल मीटर पर सेकेंड में क्या होगी एक कार है इसकी चाल 72 किलो मीटर पर हावर है कितनी है 72 किलो मीटर पर हावर मीटर पर सेकेंड में ग्यातकन तो इसका फाइब बाइब एट्टीन के मल्टिप्ला क्यों करते हैं यह किलो मीटर में दिया हुआ किलो मीटर में होता है एक 1000 मीटर बाटे टाइम कितना है 60 कितना हो था साथ मेनिट एक क्लो मीटर ॏक जार मीटर इसकेंड होते हैं इस प्रकार से इसको 5 x 18 लिखा जाता है तो इस प्रकार नेक्स्ट एक्जम्पल है जिसमें दो गाड़ियां है यह 45 पर हावर की स्पीड से जा रही है दूसरी है दस मीटर पर स्पीड से स्पीड से चल रहे हैं तो इनकी चालों कानपाथ रेशियो गयात करना है तो इसको 45 इंटु बन फाइब अपन 18 से मल्टिप्लाइ कर दिया रेशियो 10 जो 10 मीटर पर सेकेंड में अल्रेडी दिया हुआ है तो इस हो जाएक नाइन से टु टाइम डिवाइड हो जाएक वजाएक वजिए नाइन से फाइब फाइब 25 हो जाएक दा टू रेशियो टें में कितना हो जाएक है गवेंटि ट्वेंटिफाइब रेसियोग तो जी आ जाएगा 5 रेसियोग इसी परकाँ नेक्ट चाड़ एकजामपल हैं एक रेल गाड़ी जिसकी 45 किलोवेटर परहावर जो 140 मीटर रंबे लंबे पुल को 20 सेकेंड वे पार कर जाती है एक रेल काड़ी है जो 45 किलोवेटर प तो चलिए इसको दिखते हैं जो रेलगाड़ी की चाल है 45 किलो मीटर परावा कितने कितने मीटर लंबे पुल को पार करती है और माना कि रेलगाड़ी की लंबाई लैंज एक्स है जो एक्तो चालिस सेकंड एक्स रेलगाड़ी की लंबाई प्लस रेलवे रेलवे ब्रिज की लंबाई और नीचे स्पीड दी गई है 45 अपन 5 अपन 18 यह हो जाएक ट्वेंटी एक्स प्लस ट्वेंटी बी सेकेंड पार करती बी सेकेंड दिया हुआ है कि अब्स प्लस एक्स प्लस इस प्लस नंप पोटी इसकेल ट्वेंटी इन्टू 25 बाई टू यह हो जाएगा 250 च्वेंटी डिल्ली से मुंबाई जाती है प्रती घंटे की क्या ओर बॉस अब स्राफियलिध प्रती क्या होगा जो चाक्र स्वेसें बॉंबाय जाती है और 40 mieux साट किलोमेटर से जाती है 40 से वापस आती है तो इंटू यह फॉर्मूला होता है यहां से बैले फूट कर देंगे जिनलीरन को से वापस अयते है बैले फॉट कर देंगे टू इंटू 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 आपॉनय टोवारीड वाइट को एंटू आजितम और वाइट और होगो फिप्टी एंट्यूह's इनकी average speed आजाएगी 48 km प्रति घंटा नेक्स एक्जाम पर है 5 एक scooter चालक एक scooter चालक है जो 10 घंटर जो किसी दूरी को 10 घंटे में तैय करता है एक scooter चालक है जो अधी को तैय करता है 21 km और आधी को करता है 24 km दूर डिस्टेंस इसका पहले आधी क्लोमेटर आधी दूरी 21 के साब से और नेक्स्ट आधी दूरी 24 के साब से मल्टिप्लाइबाइब 10 कि घंटे में तैय करता है 10 घंटे में 10 बेल्यों होगी अधी हो जाएगा नीच अपन में हो जाएगा 45 20 21 into 24 मल्टिप्लाइबाइबाइब 10 है 552 9 3 7 3 8 7 8 इसे प्रका नेक्स्ट एक्जम्पल है रमेज एक मोटर साइकल द्वारा दिल्ली से अलीगड़ साट क्लोमेटर प्रती घंटे की गति से जाता है गंटा की गति से जाता है और 40 क्लोमेटर प्रती 40 क्लोमेटर प्रती घंटे की गति से दिल्ली लोट आता है उसे जाने और बापिस आने में को पांच गंटे का समय लगाए तो दिल्ली से अलीगड़ की बीच की दूरी क्या होगी यह जो दूरी है उसको निकालने का फॉर्मूला है इसे एकसाएंट वाय एकस प्लस वाय इंटू टाइम टी टाइम 60 इंटू 40 साथ प्लमेटर की स्पीड से जाता है और 40 से बापिस आता है 60 इंटू 40 अपॉन स्प्लस प्लस पॉर्टी मुल्टिप्लाइब 5 जो कुल समय लगाए हो इसे प्रकार नेक्स्ट कुस्टन है जो अन्य डिफिकल के साब से एक बस आगरास से दिली पचास क्लोमेटर प्रती गंटी की गती से जाती हो और तथा उसी रास्ते में चालिस क्लोमेटर प्रती गंटे की गती से बापस आती है यह बापसी की यात्रा में एक गंटा अधिक समय ले लेती है तो आगरा से दिली के बीच की दूरी क्या होगी यहां पर क्या दिया गया है जो दिली से आगरा के बीच की दूरी है जिसम पहले तो पचास क्लोमेटर प X Y आपोन X सथ Y का अंतर X Y अपोन X Y का difference इंटु टाइम पर्स्ट जो पर्छे टाइम लगा गया है और T2 का अंतर जो टाइम बनतर टाइम टू को difference होता है आपने चाल से चलका रमेश अपने स्कूल नियती समय से 7 मिनेट देर पहुंचता है समय से 5 मिनेट पहुंच जाता है तो स्कूल घर के बीच की दूरी कितनी है यहां पर 5 मिनेट पहुंचता है तो 5 मिनेट पहुंच जाता है इसमें 5 इंटू 6 यह वाइपनों जाता जादा है उसको पहले चलक करेंगों तो xy upon x by minus x जो हो जाएगा 5 into 6 upon 6 minus 5 multiply t1 plus t2 पहले 7 minute ज्यादा time लगता था फिर बात में 5 minute कम समय यानि जल्दी पहुंचने का तो यह add हो जाएगा upon यह minute में दिया हुए तो 60 से divide कर देंगे 60 से divide कर देंगे 5 into 6 upon 1 12 into 12 upon 60 यह हो जाएगा 30 upon 60 यह time cancel हो जाएगा यह आजाएगा 6 कि इसी प्रकार नेक्स्ट एक जांप आले थार्ड एक ट्रेंड ए तथा ट्रेंड बी कि लंबाई क्रम से 225-250 मीटर ये चाल क्रम से 54 km 36 km प्रति घणता थो तो ट्रेंड ए में बैठे इस व्रक्ति को ट्रेंड वीम में कितने समय में पार कर लिए यह धी दोनग फिल्प्रीट विलप्रीजिसा में चाल को जो नब विपरी दिसा में चल रही हूं इस टाइब से विपरी दिसा में चल रही हूं तो कितने समय पार्क कर लेंगे कि लंबाई आप एच्छे गति लंबाई कितनी है 250 मीटर कुर्शन में क्या पूछा जा रहा है ट्रेन ये में बैठे हुए किसी बैक्ति को ट्रेन बी कितने दिर में पार्क कर लेगी तो इस उपर कितना किसको लिखा है बी की लंबाई को नीचे आपर चेक चाल जो 56 और 36 क्लोमेटर पर आवर के स्पीड से चलती है सब्सक्राइब करना पड़ेगा और नीचे बचेगा यह हो जागे टोटल 90 प्लस 5 तो आजाएगा कितना 10 सेकेंड कितने सेकेंड में पार कर लेगी 10 सेकेंड में यह आज के चोट आसा मामूली से कुर्शन से जो एक्जाम से तीन वार पूछा गया है इनियेक्टे एकजामपल है एक चुर, एक कार्च राकट दाइब ज़े असे कलो प्रति गंटे की रफ्तार से चलता है, और तीन ज़े चुरी का पता लकेने पर दूसरी कार्च 100 क्लों मेटर प्रति गंटे की चालते पीचा करती है, ज़े छ वह चुर पकड़ा जा सकेगा, कि एक से जो डिफ्रेंस एक घंटे द्राइब बजे चोरी हुई है तब तक ही 40 किलोमेटर 30 मिनट में 40 किलोमेटर जा सकता है एक से दोनों की समय का अंतर कितना है आदे घंटा बन बाइटू और डिफ्रेंस कितना है एक ब्यक्ति कार द्वारा 56 कि घंटे की घंटे की गती से अपनी आतर पांच गंटे पूरी करता है इस यात्रा को साथ घंटे में चाल क्या होगी इसमें जो व्यक्ति है वो 56 किलोमेटर पर हावर की चाल से और कार को ड्राइब करता है पांच गंटे में दूरी त्या करने हो तो स्पीटर जहिएवह स्पीटर तैम जो इस्पीड का फॉरमुल होता यह स्पीड इन्टू टैम इस्पीड बन इंटू इस्ट आप इन्टू प्रेश्ट्वर्च इंटू टाइम सेकेंड 56 इंटू 6 एक्स इंटू 7 56 इंटू 6 इंटू 7 इंटू 7 तो कितना आ जाएगा 40 किलोमेडर इस आज कर से समय दूरी चाल कि कुसेंट को सॉल्व करने का जो तरीका है वह ट्रिकी मेठेट से किस प्रकार से आसानी सा सॉल्व करेंगे जिनके वब डिसकस किया है जो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा तो प्लीज सब्सक्राइब देचनल लाइक अमेट एंट जैर से प्रोग्राम जी आपका समय दूरी चाल